एक सर्वे की माने तो आज के दौर में 70% युवाओं को जिगर से डर के जीना पड़ रहा है। कारण क्या है? जिगर का कम होना, किसी के धमकाने पर डर जाना, हर बात को दिल पर ले लेना, किसी को लड़ते देख डर जाना। दो लोगों की लड़ाई हो रही है, ठीक है, और इधर बस उन्हें देखने मात्र से बंदा थर-थर कांप रहा है। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूं, आप में से बहुत लोगों के साथ ये होता होगा कि किसी जंगली जानवर को देखने से फटती है। और अगर मैं आज से लगभग ज्यादा नहीं 150 साल पहले की बात करूं तो उस समय के लोग बड़े से बड़े जानवर को आसानी से काबू कर लेते थे और भिड़ भी जाते थे। और आज के युवा की अगर बात करूं तो मेरे भाई सांप को देखने मात्र से डर जाता है और उन्हें ये पता है अगर वो सांप को कुछ नहीं कहेंगे तो वो चुपचाप अपने रास्ते से निकल जाएगा, लेकिन फिर भी डर रहे हैं। तो ये है आजकल के युवाओं के जिगर का हाल। तो अब आप कैसे इस जंजाल से निकल सकते हैं जानेंगे आज की इस वीडियो में, और कैसे आप अपने शरीर को, अपने जिगर को पावरफुल बना सकते हैं। देखो, सबसे पहला पॉइंट और सबसे बड़ा पॉइंट मैं सबसे पहले रखना चाहूंगा, क्योंकि आप में से ज्यादातर लोग वीडियो को लास्ट तक नहीं देखते और क्या पता ये सबसे मेन पॉइंट आपसे मिस हो जाए, तो इसको बिल्कुल ध्यान से, और अगर हेडफोन लगा सको तो बेशक लगा लेना, कोई दिक्कत नहीं है। देखो, सबसे बड़ा पॉइंट है, आपको मानना पड़ेगा कि आप जिगर वाले हैं, आपके अंदर जिगर है, आप अपने अंदर से स्ट्रांग हैं। अगर आपको अंदर से स्ट्रांग या जिगर से स्ट्रांग बनना है तो मेरे भाई आपको ये मानना ही पड़ेगा कि आप जिगर वाले हैं, क्योंकि ऐसा कोई तरीका या फिर ऐसा कोई भी नुस्खा नहीं है जो आपके जिगर पर इफेक्ट करता हो, जो आपके अंदर दम का निर्माण करता हो, सिवाय एक चीज को छोड़कर जो कि है माँ का दूध, जो कि जिगर बढ़ाने का काम करता है, और वो माँ का दूध जो नवजात शिशु को मिलता है। इसके अलावा ऐसी कोई औषधि, कोई जड़ी बूटी, कोई नुस्खा, कोई टिप्स नहीं है जो जिगर का निर्माण करती हो। मानता हूं कुछ टिप्स मैं आपको इस वीडियो में अभी आगे बताऊंगा, लेकिन वो जिगर को नहीं, आपकी पर्सनैलिटी, आपकी बॉडी, आपके माइंडसेट और आपके कॉन्फिडेंस यानी कि आपके आत्मबल पर प्रभाव करते हैं, जिनसे डायरेक्टली तो नहीं लेकिन इनडायरेक्टली कुछ परसेंट आपका जिगर भी स्ट्रांग हो जाता है। तो भाई ये था जिगर बनाने का फंडा। जब आपकी बॉडी तगड़ी रहेगी, आप अच्छे दिखोगे, आप चार लोगों में खड़े अलग से दिखोगे, आपकी बॉडी में ताकत होगी, तो 80% भय यानी कि डर अपने आप निकल जाएगा। आपको कुछ भी अलग से करने की जरूरत नहीं है, बस अपनी पर्सनैलिटी, अपनी बॉडी, अपनी पावर पर ध्यान दे लेना। हाँ, आप इससे एक तरह के जिगर का निर्माण तो कर सकते हो, जैसे कि आपसे किसी की लड़ाई हो जाती है तो आप उसे मारने से डरते हो कि कहीं ये और कुछ ज्यादा ना कर दे, तो इस तरह से तो आप स्ट्रांग हो जाओगे कि किसी से नहीं दबोगे। तो सबसे पहला पॉइंट जो आपको फॉलो करना है वो है सात्विकता। जब आपके अंदर सात्विकता होगी तो आपको किसी से डरने की ही जरूरत नहीं है, ऐसी कोई परिस्थिति ही पैदा नहीं होगी जो आपको डरा सके, क्योंकि सात्विकता में ही शक्ति होती है। और सात्विकता आएगी कैसे? सही भोजन करके, सही नियमों का पालन करके और ब्रह्मचर्य में रह के। उसके बाद रोजाना ब्रह्म मुहूर्त में उठकर प्राणायाम करना और ओम का उच्चारण करना और अनुलोम विलोम प्राणायाम करना, ये तीन चीजें ऐसी हैं जो आपके अंदर दम का निर्माण करती हैं। दम मतलब पावर, पावर का निर्माण करती हैं और आपके अंदर की वाइटल एनर्जी यानी कि सेक्सुअल एनर्जी को हद से ज्यादा स्ट्रांग बना देती हैं, जिससे आपका वीर्य यानी कि आपकी वज्र धातु पूरे शरीर में फैलती है और बॉडी को स्ट्रांग बनाती है। क्योंकि मेरे भाई अगर आपको अंदर से स्ट्रांग बनना है जिगर से और शरीर से, तो आपको वीर्य का सही इस्तेमाल करना होगा, वीर्य का उन्मूलन करना होगा, क्योंकि मेरे भाई वीर्य में ही वीरता है। और जब आप अपने आप को अंदर से स्ट्रांग बना लोगे तो आपको जरूरत होगी अच्छे खासे वर्कआउट करने की, यानी कि अपने शरीर को बड़ा फौलाद बनाने की। तो मेरे दोस्त इस वीडियो में ऐसे कुछ टिप्स दे रखे हैं मैंने आपको, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और लास्ट में एंड स्क्रीन पर मिल जाएगी, जिसमें मैंने आपको 6 फुट का लंबा चौड़ा शरीर बनाने के कुछ टिप्स बताए हैं। और ये टिप्स कोई छोटे मोटे टिप्स नहीं है, शायद आपको यूट्यूब पर कहीं पर भी ना मिले, तो जाकर जरूर से देख लेना। और अब एक ऐसा सीक्रेट जो शायद ही आपको पता हो, आचार्य चाणक्य का एक श्लोक है, अन्ना दशगुणम पिष्टम पिष्टम दशगुणम पय पयशो द अष्टगुणम मासम मासा दस गुणम घृतम। खड़े अन्न से 10 गुना ज्यादा पावर होती है पिसे हुए आटे में, आटे से 10 गुना ज्यादा पावर होती है दूध में, दूध से 10 गुना ज्यादा पावर होती है मांस में, और मांस से 10 गुना ज्यादा पावर होती है घी में। और घी आपके शरीर में जब पचेगा जब आप हार्ड वर्कआउट और ब्रह्मचर्य का पालन करोगे। और घी होना चाहिए बिल्कुल घर का शुद्ध देसी, और गाय का हो तो सोने में सुहागा हो जाएगा। वर्कआउट करो, सात्विक डाइट लो जिसमें कि घी जरूर से ऐड करो, सुबह शाम प्राणायाम करो और अपने आप को अंदर से मानकर चलो कि हाँ आप स्ट्रांग हो, जिगर वाले हो, किसी से नहीं डरोगे। बस ये 4-5 चीजें फॉलो आज से ही करना शुरू कर दो और फिर देखो आपके अंदर किस तरह के दम का निर्माण होता है, आपके अंदर किस तरह का कॉन्फिडेंस आता है। 6 फुट का लंबा चौड़ा शरीर वीडियो राइट में है और चैनल का सब्सक्राइब बटन लेफ्ट टॉप पर है, तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत, टेक केयर, बाय।